तो नमस्कार दोस्तों, Kheti badi channel में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं Mukesh Kumar. दोस्तों आज आप सभी को बताऊंगा इस वीडियो में अनार के बारे में कि दोस्तों जैसे कि आप हमारे पीछे अनार देख रहे हो और ये अनार फट गया है, बहुत ज़्यादा फटा है क्योंकि अब ये तैयारी होने को था, तो पूरी साल भर की मेहनत बेकार हो गई। लेकिन गलती कहाँ पे हुई है ये सब चीज़ आप सबको हम बताएंगे। जैसे कि मैं इसे ढेर सारा पहले बहुत सारे वीडियो मैं अपलोड किया हूँ, इससे पहले बहुत सारे वीडियो बताए हैं आप सभी को कि भैया अभी अनार तैयारी होने वाला है और जो अनार आप देख रहे हो ये बिल्कुल तैयारी है। मैं थोड़ा सा समय साथ बस दस दिन आठ दिन ऐसा करना चाहिए था, आठ दस दिन में तैयारी हो गया था। लेकिन गलती कहाँ पे हुई आप सभी को हम बताएंगे दोस्तों इस वीडियो में। तो दोस्तों वीडियो पूरा देखने अगर पसंद आए तो लाइक करें, अगर दोस्तों चैनल पर नहीं हैं तो जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन दबाएं ताकि दोस्तों खेती बाड़ी संबंधित या फ्रूट संबंधित मैं जो भी इस तरह से वीडियो अपलोड करूँ वो सबसे पहले आपके पास पहुँचता रहे। और दोस्तों सऊदी अरब में जो भी खेती बाड़ी होती है उसको भी आप सभी को पास पहुँचता रहे। तो आप सभी को दिखाते हैं कि ये अनार आखिर क्यों फटा, क्या दिक्कत हुई कि जो इतना फट गया कुछ हाथ नहीं आने वाला है, क्या कमी है आपको दिखाते हैं आगे जैसे। तो देख सकते हैं जैसे कि ये पूरा का पूरा फट गया, इसमें एक आध दो पीस बच गया तो अलग चीज़ है, और नहीं बाकी ये फट गया सारा का सारा अनार अब ये फट गया। अब ये दोस्तों आखिर फटा क्यों, क्या दिक्कत है। जैसे कि इसमें जो है, जैसे आप सभी को पहले बताए थे हम, अनार में क्या होता है ना कि इसमें बहुत ध्यान देना होता है। जब ये फूल आ जाता है, जब फूल पहले बात जब ये फूल में आता है तो हम लोग इसमें पानी नहीं देते हैं। उसके बाद धीरे धीरे करके जब इस दाना इस पर पूरा बराबर बढ़ जाता है, फिर हम क्या करते हैं, पानी का सिस्टम बना लेते हैं कि जो हिसाब से पानी दो कि अगर ज़्यादा भी है फिर भी फटता है, कम है फिर भी फट जाता है। तो इसके लिए बहुत ध्यान देने वाली चीज़ होती है। लेकिन क्या होता है यहाँ पे इन लोग अपने मन से काम कराते हैं, जो आदमी लोग होते हैं वो अपने मन से नहीं कर पाते हैं, तब जो है अनार फट जाता है, है ना। अब जो जैसे आज पानी लगाना है तो ये बोलते थे कि नहीं आज ये काम कर लो, तो जहाँ एक दिन का ही लेट होता है बस बिखर जाता है, समझ रहे हो। तो इसलिए जो है इसमें समय ऐसा हो जाता है। और फिर दूसरी बात ये है ना कि जो है कभी कम और कभी ज़्यादा, यही लफड़ा कर देता है इसमें, इसलिए ये सब अनार फटा हुआ है। तो अगर आप लोग भी अनार खेती करते हो भैया तो थोड़ा सा ध्यान दिया करो और ताकि फटे ना। बाकी तो चलो सऊदी के हैं, बाकी अपने वहाँ अगर आप कर रहे हो तो बहुत ध्यान दिया करो इस सब चीज़ों पे कि ताकि <clears throat> आपका भी अनार फटे ना, ख़राब ना हो। अब बात ये ख़राब हो गए तो करेंगे क्या भैया, अगर आपके वहाँ फ्रिज वगैरह है तो इसमें रख सकते हो, और नहीं तो निकाल के पड़ोसी को जूस पिला दो। हाँ ताज भाई, क्या करना चाहिए,
सही बात सही बात <clears throat> सही बात
पड़ोसी को जूस पिला दो, वही तरीका है।
वो अच्छा है, यानी बर्बाद नहीं जाएगा।
और ये तो फिर फ्रिज में रख लो। हम्म, ये तरीका है दोस्तों है इसका। और बाकी आप लोग देखिएगा कैसे क्या है, कमेंट करके बताइएगा कि क्या करना चाहिए। और जो मुझे मालूम था मैंने बता दिया। अगर आप अनार खेती करते हो तो भैया सब चीज़ पर ध्यान दिया करो। बाकी आप सभी को फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।